अब अरको क्वेशन हेरो, अब चाहा अमले लोंग क्वेशन स्टाट गरतेचो एकदमने इंपोर्टेन रा, एकदमने रो माहले क्वेशन मुला जा सारे रो माहले क्वेशन ला क्वेशन पडूं केटा केट हो, find the equation of the line passing through the point 4,3 and portion of the line intercepted between the axis is bisected at this point बनाचा यो second part एक तम नाइ ध्यांदियर शुनन्न वाला, पॉर्णन वाला, इता, the portion of the line intercepted between the axis is bisected at this point बनाचा अब इसको मीनिंग क्यो, पहला figure बनाचा अनि clear हों चाहा इता, फिगर बनाचा पहला एकसा बनाचा बनाचा अनि पहला अजुर अले, आकसा बनाचा अनि पहला अजुर वूसैं क्वादा कंई ध्यो यो फो दा नाचा अनि करेंगही Пр visa 1, 2 , 3 , 4 , 3 , 4 , 3 , 4 , 3 , 2 , 2 , 4 , 4 , मैं पहला . यो जो пожघ्चिन होो है निदेर अनि गालाचा अनित fist , 1, 3 , 3 , 2 , 1 गाल influence, दम में हो भाला follow यह एनु सहिता, यो O, यो A O, बन्द ही मैले अगारी बनी सहिता को छो की O दे ही A समा को यो जुन दिस्टेंस सहनी, यो दिस्टेंस बनी को अजूर आल को की होता, this is your x-intercept O, means the value of this O A is का देता small a, in the same way, this is origin, this is point on y-axis, that is B, बन्द ही O दे ही B समा को यो दिस्टेंस बनी को की ह y-intercept denoted by small b, अब माला बन्नुस था, एदी O दे ही A समा को डिस्टेंस हजूर और को A चा बन्नुस था, यो point A को coordinates को दिस्टेंस बन्नुस था, what will be the coordinates of point A, भुजनु भाय ना, फेरी यहरों, यहरों बुजीन चाहिता, जस्थी मैले एसरी बनाए, जस्थी this is your origin, one, two, three, four, ल ऐसी, one, two, three, four, बनी, see x-axis मा कथी डिस्टेंस वेले ट्राबल करेगुछा, नरीजे, वे कथी डिस्टेंस ट्राबल करेगुछा, अन x-axis बन्नायों, औरीजे, original distance वेले कथी ट्राबल करेगुछा, नरीजे, four units ट्राबल करेगुछा बन्नु को अर्था, यो point A को coordinates को मुझें निट्से जस्ते यह वान टू थी फो फाइप चा बन दी कि कती यूनिट मातिग आयो बन दा है रिजए अजर अल्ले, small a मानी राख में बाच बन्द ही आई न, yoo point a को coordinates कती उंच, just like this, कती उंच ता, kती उंच, किटा-किटी ओ, बादारी a, 0 उंच, तेस्ते गरे रा, o, देखी, b समको distance से अजर अल्ले चे, yoo small b माननो बाखो अजर बन्द ही, yoo b point को coordinates कती उंच, बन्दाहेरी, पकाई पनी, एसको coordinates कती उंच, ता बन्दाहेरी 0, b उंच, बुझनु भायो, कती उंच रेता, 0, b अली रामरे री लेखनु अला, 0, b उंच, आए, a को coordinates, a, 0 बाखो बन्द ही, b को coordinates बन्दाहेरी, 0, b बन्दाहेरी, अब बन्दाहेरी की न लिखे, चाइन चाहेरी ते वरे भायजोर्य में अली कर देहरी ते वरे कुड़ागरी ना, s में चाहें चाहें थे वरे कुड़ाराइ तो अब मा क्की आ तो, यो लैंग्वेज लete मिलिख एला, बन्दाहेरी पहला में तो, बन्दा में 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 यो कि आए ला आ सफा गरूं था किटा किटी हो एला बने सफा गार रिहे आयता था ला एला लेग्वाइश मा अलिकरी चेंज गार दिंचू एला इमो चेंज गार दिए ला लाएं लाएन था यह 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 लिए बीवी अलाइन विच्छ गूर्फ एक्सफ आटाच अट रो एको को સેકતટ સે ना थूर मातला करें पडूख नियुका था था फुर कमार थी, मैं यहां थो पुएंट कची तह था फो कमार थी मही यहां ही दिया, 4.3 और यहां थो राले ख थे तोलर को लीजुका थे यह2. पर्ना हिकला।end पर्णा है कि आ पिणेускफेश की भानका ओकलाशे साया करना क्यों सुल्वा। X-axis बहल, यो अजुर अरको के बात? Y-axis बहल, यो ओ इजिन बहल बन्देखी, कुने योड़ा लाइन ड्रोग गरू के ना किटी यो लाइन ड्रोग गरू, जती शुगे लामो लाइन ड्रोग अनूस, no problem, कती पार्चे X-axis रो Y-axis को बिच्छा माच हा बन्दा हेरी, ये नूस this is your point A, this is your point B, बन्दीख, X-intercept, Y-intercept, बन्दीख, बन्दीख, बन्नु को अर्थ, दिस is the line, याएन ऐस Ta顈, इस इस the line which is intercepted बिट्विन X-axis एन Y-axis, यो बनिको अजुरर को X-axis बहयो, यो बनिको अजुरर को Y-axis बहयो, बनिको यो X-axis र यो Y-axis बिच्चामा कथी पार्ट छा बन्देरी एती पार्ट छा, यो लाइन बनिको चाहिए, this is the part of the line intercepted between the axis, no matter काती लामो लाइन ड्रोगान बहयो, यो आजुरर ले यो जथी नही ताला तनकायापीनी, यो जथी नही माती लायापीनी, के अर्थ चाहिनी, X-axis रो Y-axis को बिच्चामा काती पार्ट छा बन्देरी, इती पार्ट छा, ओ, this is the part of the line, or this is the portion of the line, which is intercepted between X-axis and Y-axis, It means a portion of the line intercepted between the axis AB . AB is a part of the line intercepted between X axis and Y axis Y portion means bisect at this point मा चै बाइसेक्ट गर से बा भाइसे को यह जुन लाइन एभी चुन लाइन एबी अ ङसे कुन पोईंट लेधा 4,3 लेजhou बाइसेक्ट गर से कुन पोईंट लेदwe सिंस्दना आमला देको..deeक्ट निचा नि चांद्यू हान्नुको अर्था यह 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 लागी यह 4,3 लेचा बाइशेक्ट गर्चा को मीनिंग कि अ ता बंदा हेवी यह जाती लागी यह 4,3 लेचा के रहाईचा क्या रहाईचा बाइचा के रहाइचा मीट पोईचा कर्चा धाट मेंस this point 4,3 is the midpoint of a.b. सायद सब बायली बुजनु भायला मैली के बनना खचेको लाइन जत्ती शुके लाइमा तानुस नो प्राब्लम है ना X-axis रो Y-axis X-axis रो Y-axis को बिच अमा पर्णी पार्ट बनी को यो AB भायल रो यो AB लाईचे के गरेशा रेता यो 4,3 ले बाइसेक्ट गरेशा दाट मींस यो 4,3 बने को चे के रहिछा बन्दारी यो AB बनी लाइन को चे मेड़पोइंट रहिछे बुजनु भायले अब मीडपोइंट वड आउनो पाशा ने के लागा वन बशा ता यू हब आपलाय मीडपोइंट फर्मुला के फर्मुलारे के टा के टीयो A-B is the portion of line between axes, line between axes, between axes, and what else do you want to say? I have a point, I have a point called P, and what do you want to say? P4,3 is the midpoint of A-B, A-B is the midpoint of A-B, of A-B, of A-B. If you have a midpoint of A-B, what do you want to say? If you have a midpoint of A-B, what do you want to say? You are given A, 0, and the coordinates of A is A, 0. I will suppose this as x1, y1. That's right. If you have a midpoint of A-B, then you will suppose this as x2, y2. If you have a midpoint formula, you will apply. So, apply using, what do you want to say? Midpoint formula. This is the midpoint formula. Everyone recall midpoint formula. What do you want to say? P, x, y. What do you want to say? x1 plus x2 by 2. So, what do you want to say? y1 plus y2 by 2. x1 plus x2 by 2. x1 plus x2 by 2. x1 plus x2 by 2. y1 plus y2 by 2. If you have a value layer, you will have p0. Now, p0 is 0. Now, p0 is 0. Now, x, y. The coordinates of p is 4, 3. So, you can put here. 4, 3 equals to. How do you want to say? x1 plus x2 by 2. x1 plus x2 by 2. x1 by 2. So, a plus x2 by 2. How do you want to say? 0. So, 0 divided by 2. Y1 by 2. How do you want to say? 0 plus y2 by 2. B divided by 2. So, what did I do? I just substitute the value. Value. So, you can write this as. So, you can write this as. How do you write this as? That is, 4, 3 equals to. Now, you can write this as. A plus 0 means a. So, a plus 0 means a. So, a by 2. 0 plus b means. That simply gives you b. So, b by 2. T is equal to the corresponding components. X part x part. Equate. Equate. So, equating the corresponding components. Equating the corresponding components. We are looking at the corresponding components. अल्किति आटे नाई, corresponding components बन्नोस अई, अब इकोईट गर्नोस था, X part, X part ला इकोईट गर्नोस, so you get here 4 equals to कदी बात, A by 2 बाल, it means if you do cross multiplication, you get A equals to 4 into 2, बच्चा मैं पड़े 8, ठीक चा, किना नाउगनू, तेस्टे गरे रहा, बाल, Y part ला इकोईट गर्नोस, so you can write here 3 equals to, यह Y coordinate कदी बाल, B by 2 बाल, B by 2 लेकोईट गर्नो बाल, बाल, the value of B is 3 to 6, so the value of A is 8, and the value of B is 6, एर B आयो, एर B आयो बन्नो को मीनिंग की आयला बन्नोस, same A, what is A and B, exactly, A बनिगो क्यो था, X intercept हो, B बनिगो क्यो, Y intercept हो, फेरी एक्चोटी रमाय लाए, A बनिगो क्यो, X intercept हो, B बनिगो क्यो, Y intercept हो, आमने था क्ये गाननी हो, A, B को equation निकाननी हो, ला, अब equation निकानो, so last मा अजूर आले क्ये बनना सकनून चान दायरीच, equation of line A, B हो, equation of line A, B in double intercept form बने रहे लेखनो अला ही ता, बएला formula लेखों केटा केटी हो, so formula is X by A plus Y by B equals 1, ठीक्छा, की गरेकोरेता, we just write the formula for the double intercept form, अब, A, B को value राख दीनू साइधा, ला, value राखी दीनू बहाविनी, X by A बनिगो कदी छाता, 8 छा, plus Y by B बनिगो कदी छाता, 6 equals to 1, अब, की गरनी, L7 लीनी पक्या पेनी या ठाउं अर्दने ते बरे एतापटी कर्छो है, 3X plus 6 कदी वाता, 3X plus 6 कदी गाता, 4 जा 24, 4Y equals to right side में कदी उन्चा, 1 अब, के गर्दीने, cross multiply गर्दीनी, So, this gives you 3X plus 4Y equals to 1 into 24 बनिको 24 राख दमा, is the required equation of straight line AB बनेता, लेखना वला, की लेखनी रेता, 3X plus 4Y equals to 24 is the required equation of straight line बनेता, conclusion लेखना वला आईता.